असलाम वालेकुम जी एंड वेलकम बैक टो माई चैनल आज का व्लोग शुरू हो रहा है सुबह से और यह मैं सुबह बच्चों को छोड़ के बड़े बेटे को छोड़ के मैं दर जू आ गई थी चोटे बेटे के साथ क्योंकि मौसम बहुत अच्छा था और मैंने गा उसको थोड़ा सा एनिमल्स वगएरा दिखाऊं तो यहां पर यह हम जू आए हुए थे मैं और मेरा चोटा बेटा और यह देखें व्यू देखें कितना हसीन और इतना प्यारा व्यू है यह पूरे उद्धर टहल रहा है उसके बाद मैं घर आ गई थी और यह फिर मैंने कोई व् पार्स थी इतनी सारी और वह बॉल्स और बॉटल्स वगे रहा थी यह सो रहे था जब घर आया थे और बहुत अपसट हो गया थे कि मैंने बच्छों को यह चीज़े देने थी और वह सो रहे हैं खैर उनको देर हो रही थी तो चले गये थे पिर जब यह उठे है तो मैंने कुल शॉक नहीं है ट्वाइस का यह एक्साइटीड हो जाता है इन चीजों को देखके पर उसको शॉक नहीं है इन चीजों का मैं उसके लिए बहुत वाइस लेती थी फिर एक टाइम आया है मैंने उसके सब कुछ लेना चोड़ दिया क्योंकि वह चीजों से नहीं खेलना और फिर चोटे बेटे को मैंने कभी कुछ चीज इस तरह की लेगी नहीं दी पर वो खेलना चाहता है पर उसको बड़ा नहीं खेलने देता इसलिए मैं इनके बावा लेके आया थे तो फिर मैंने इनको दी ही और ये माशालला फॉल एक्साइटीड हुआ हुआ थे देखें उसके बाद बेशक इन्हों ने पिर उनको देखा भी नहीं पर यहां पर दोनों माशालला बहुत निजवाय कर रहे थे पर जी मैंने हलक साइट पर किया हुआ था इसको नजर आ गया इसको ने खाल दें बट इसमें इनके बाबा सेल डलवाना भूल गया थे चलता है और यह बहुत ज्यादा माशाल है यहां पर एकसाइटीड हो रहे हैं खेल रहे हैं और इनको देखके मुझे अपने बच्पन का टाइम भी याद आ रहा था कि किस तरह माबा से चीजों की फरमाईश करते थे और वाला के देते थे और बड़ा अच्छा होता है बच्पन बच्पन जैसा फिर कुछ भी नहीं रहता तो मैं इनको देखके हैं पर बहुत अच्छा टाइम मेरा भी गुजर रहा था मैं बहुत इंज्वाई कर रही थी इनको देखके और ऐसे लग़ा था सारी बच्पन की यादे ताजा हो गई है और अलाद बहुत प्यारी चीज़ और अलाद जब खुश हो तो इससे बड़ी खुशी की बात और कोई भी नहीं होती माशाला से नेक्स डे था नेक्स डे की मॉर्निंग थी और ये अपने बाबा के साथ खेल रहे थे और ये इंज्वाई कर रहे थे बहुत प्यारा टाइम था ये तो मैंने रिकॉर्ड कर लिया खेर ये था जी आज का मेरा व्लॉग अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लाइक कर दें और मुझे बहुत सारा प्यार दें ताकि मेरा चैनल ग्रोग कर सके बहुत शुक्रिया अलहाफ़र